हम आपस में एक से नहीं कई धागों से चुड़े और इन रिष्टों में और एक मस्बूत थाका जुड़ने जा रहा है वो है आकाश मीरा का रोका मीरा तुम्हारे माबोजी ठके होंगे इनने गेस्टों तो नहीं लेके जाओगी दीनू जी साब यह सब समान लेके जाओड गेस्टों में पिछनी भाया मैं आकाश भाया के रोके में अनसा सब भरोका डास मैनू अब आपी बदा दो ना अपने प्रित्वी भी ऐसे पूछो कि क्यों वो तुम्हारे सवाल का जवाब नहीं दे क्यों मो फेर कर खड़े हैं क्या वो इस रोके से खुश नहीं आफ्टर आल सब कुछ इन्होंने ही तो अरेंज किया है अब आप इस रोके से खुश नहीं हो अपने होने वाली भावी से कहते ना रोका उनका होने वाला खुश नहीं होना चाहिए और जाय और त्यारी करें अब आपका एता आपको खुश होना चाहिए ना पूछो इनसे इन्हें कब दूसरों के खुशियों की परवा होने रहे खुद के अलावा किसी और के बारे में सोचा है कभी अभी किसी की आखों में आखे डाल कर देखा है क्यों उनके दिल में क्या है मैं किस आख से बुश लूगा हमरे बे दिल के बारे में कभी किसी ने सोचा है अज तक कभी किसी ने जानने की खोशिश किये कि हमका चाहते हैं तुटकर अपना फैसला समाथी तृत्वी आज तक दूसरों के फैसले से अपनी जिन्दगी चीता है लेकिन अब हर फैसला हम रहोगा पिर चाहे वो हमरी जिन्दगी हो या किसी और के अब जब तुम्रे रोके का फैसला हम गे ले लिया है तो उसे थुमधाम से पुरा करेंगे सारी तैयारिया हम खुद करेंगे घर का कोना कोना सजाएंगे उने वाले दुले को सजाएंगे और दुल्हन के सजने का बंदोबस्त भी हम ही करेंगे दूसरों की जिन्दगियों के बारे में फैसला करने का हग किस ने दिया तुम्हें? किस हग से तुम ये सब कर रहे हूँ? तुम आकाश की बाद भी ध्यान से नहीं सुनती का? वही हमेज जाहिदात का सत्तर तदिशत का मालिक बनाया है उसी हग से हम ये सब पैसला लिये हैं मीरा जी आपके मम्मी पापा को गैस रूम में बिठा दिया है वह आपको बुला रहे है ये सब क्या हो रहा है राजीव? I can't understand this ये पृत्वी होता कौन है जो हमारे घर के सारे डिसिजन लिये जा रहा है आकाश और मीरा की शादी भी उसी ने फिक्स की है और रोका भी उसी ने अनौन्स कर दिया हमीन, वह है कौन जो हमारे घर के मामनों में दखल दिये जा रहा है मामाई, इस तो मच दो लड़का व अपनी लिमिट क्रॉस कर रहा है अरे हमारे आकाश का रोका है अगर रोका होगा तो वह हमारी मजी से होगा एक मिनट, एक मिनट अगर किसी की मजी से को अच्छा काम हो रहा है तो इसमें बुराई ही क्या है और फिर वैसे भी यह फंक्शन तो होना ही था ना एंड फर गॉड़ सेख आप लोग प्लीज प्रित्वी को बाहरवाला समझना बंद कीजिए आखिर बड़ा बेटा है वो इस गर का कि शादी हो जाए तादी ठीक के रही है आप सब लोग चाहते हैं ना कि मेरी और मेरा की शादी हो तो फिर प्रित्वी ने जो कुछ भी किया है बसमें गलत क्या है हाँ हाँ आप सब तो उसे की तरफदारी करेंगे ना तो हम लोग होते ही कौन है अरे महिया यह तरफदारी वाली नहीं कमजदारी वाली बात अंडित जी ने पंदरा दिन में शादी करवाने के लिए कहा था अब किसी ने भी कोई भी रसम को आगी नहीं बढ़ा है इसलिए इस घर का बड़ा बेटा होने के नाते हमने फैसला लिये कुछ गलत किये खा नहीं बेटा तुमने जो किया सही किया चलो सब लोग रोके की तैयारी में लग जाओ आरे नहीं दादी किसी को कुछ करने की जुरत नहीं सब हम पर छोड़ दीजी ऐसी तैयारी करेंगे की सब याद रखेंगे ओ भवरे हो गया काम कर ले ही ही यह सर भारी तैयारी ठीक से हो रही है एक भी बलब नहीं जला तो तुम्हें जला के लटका देंगे उसके जला समझे घर घर नहीं बगीचा लगना चाहिए पूरे घर को सजा दो आओ यहाँ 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 लड़का और लड़की के बैठनी की जगा तुरा देखे तो सही आराम दायक है या नहीं आखिर होने वाले दूले राजा यहाँ बैठने वाले हम खीक है तुम भी देख लो आखिर बैठना तो तुमे ही है मेरा मेरा मैं तुझा है ठोन रही थी बेटा चल आखिर आखिर मेरे साथ मेरा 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 सहर सपपाटा करने आये हो का यहां काम करो जल्दी बहुत काम बचा है भाई ना काम करो और दूसरों को भी करने दो कर दूसरों कर दो समयादा करें दो करें हो जा है भाई रष्पल 성्वाए़। झाल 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 प्ला झाल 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 जालो हलो हलो बैब अभी कुछ दिन तक ओफिस नहीं आओगा बिजी हूँ सारा काम आपको दिन ओके थैक्स क्यों हो यह नहीं देखा तुमने पृत्वी हमारा रोका करवाना चाहता है उसने तो मा और पिताजी को भी यहां बुला लिया अगर वो मुझसे प्यार करता है तो वो यह सब क्यों कर रहा है कहीं में किसी गलत फेमी में तो नहीं जी रही ना कि वो भी मुझसे प्यार करता है गलत फेमी नहीं है और जितना तुम सोच भी नहीं सकती हो ना उससे कहीं ज्यादा प्यार करता है वो तुमसे इसलिए वो इस सब कर रहा है मियू एक्चली वो तुम्हारे प्यार के आगे कमजोर हो गया है अब खुद को रोक नहीं सकता इसलिए तुम्हें रोक देना चाहता है तुम्हारे सामने टूट कर बिखर न जाए इसलिए वो तुम्हें किसी और के साथ बांदेना चाहता है और पता है क्या वो तड़ता है इस बात से कि तुम्हारे प्यार के आगे उसकी नफरत कमजोर ना हो जाए वो जो कुछ भी हो यह यह रोका नहीं कर सकते मेरी प्रित्वी के साथ शादी हो चुकी है सिर्फ उल्टे फेरे लेने से सच तो नहीं पलट जाता ना को शादी तो नहीं तूट जाती प्लीज आकाश यह वाव तो स्टॉप दिस रोका अट अनी कॉस I can't do this Akash, please stop this Roka, please मैं तुम्हारी तक्दीव समझसता हूए पर भरोसा रखो बादशाधी तक नहीं पहुंचेगी और मैं पूरी कोशिश करूँगा कि रोका भी ना हो लेकिन तुम्हें पुता है अगर यह रोका होता है अनु तो प्रित्वी को यह देखकर जरूर तकलीफ होगी हम दोनों का रिष्टा जुड़ता हुआ देखकर वो तूट जाएगा मियो वो तुम्हें किसी और के साथ नहीं देख सकता है अभी वो तुमसे भाग रहे लेकिन देखना तो तुम्हारे बास भाग कर वापस आएगा प्रीस मुझपर परोसा रखो और जो मैं कह रहा हूँ वही करती जाओ तुम्हारा ही होगा मियो सिर्फ तुम्हारा जो मियो यह लेकिए मैंने तेले साड़ियां खरी दिया एक कोई सी पसंदद से और हां यह जेवर याद से पहने ना तादी ने बहुत मन से दिया है हम्हारा जो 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 क्या हो अमियो तेरा चैरा यसा उत्रा क्यो है यह साड़ी पसंद नहीं आई क्या नहीं आई होगी थे जो जो थे जो जो मीरा को तैया आरूने चुरून तु मेरी चाहत मेरे दिल का करार है तुझे मा के दिल ने जाना दिल को तुम से प्यार है तु मेरी चाहत मेरे दिल का करार है तुझे मा के दिल ने जाना दिल को तुम से प्यार है मीरा उमित तु बनकर मुझे को मिला है मन्सूर मुझे को है ये फैसला हम सफर बनके साथ चले तुम ना दर्मिया हो कोई फासला हो मेरे सास में तु मेरे लूह में तु मेरे दिल के हर अलफास में तु पर्याद में तु हर याद में तु मेरी आह में और आवाज में तु तू मेरी चाहत मेरे दिल का करार है तुझे पाके दिल ने जाना दिल को तुमसे प्यार है अन्तुनिया की सबसे पुश्रत लगे हूँ हम कुछ नसीब है कि हमरी शादी तुमसे हो रही है रही है तू मेरी चाहत मेरी प्यार है झाल झाल झाल